तो हमारे नेता अर्विंद केजिरिवाल जी ने अस्वष्ट किया है कि जब तक अध्यादेश पर आप समर्थन नहीं दोगे तब तक हम सिम्ला समुझोते में सामिल नहीं लेकिं वहां पर रातो रात अध्यादेश ला करके फिर उस जो आदेश था उसको ठंडे बस्ते में अध्यादेश ला करके आप संग्ये ढाचा को कहीं पर भी भारती जन्ता पार्टी कमजोर कर सकती है तो अध्यादेश पर उन्होंने समर्थन करने का एलान नहीं किया है अभी तक और अगामी 12 जुलाई को विपक्षी एक्ता की बैठक है सिम्ला में तो हमारे नेता अर्विंद के जिरिवाल जी ने अस्पष्ट किया है कि जब तक अध्यादेश पर आप समर्थन नहीं दोगे तब तक हम सिम्ला समुझोते में सामिल नहीं नाराजगी कोर्शिश नहीं हम लोग को तो अस्पष्टा के साथ अध्यादेश का मान था अभी त हैसला दिया था कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार को दिल्ली का मुख मंत्री के द्वारा संचालित किया जाएगा लेकिन वहां पर रातो रात अध्यादेश ला करके फिर उस जो आध्यादेश था उसको स्थंडे बस्ते में डालाई अब हम लोग को है कि इसकी लड़ाई सं हमारे पास नहीं है तो हम लोग सारे विपक्षी दलों से बोला था कि यह सब के हितकी लड़ाई है अध्यादेश लाकर करके आप संग्ये ढाचा को कहीं पर भारती जन्ता पार्टी कमजोर कर सकती है उस दिस्तिति में हम लोगों नहीं लोगों से बात कि बात जहां तक तो लिए कि राहूल गांधी परदानमंत्री के चेरा तो आम आद्मी पार्टी राहूल गांधी को कतई बिल्कु लगर अध्यादेश पर कॉंग्रेस का समर्थन नहीं मिलता है और ऐसे हमको कॉंग्रेस के सिवाए कांग्रेस से अलग हट करके बहुत सारे बिपक्षी दलों का कभी ऐसी बात नहीं हुई है एक 25 जून की घटना थी जिस दिन ये दुर्भाग बस घटना घटी है वह भी मैंने बाद में पता चला तो उस दिन आपात काल था मुझे याद नहीं था आपात कल पर जेपी के चेली चपाटे जो थे वो अब कड़वंदर में आ गए थे मौन आदमी पार्टी के टोपी बना करके अपने कार्जगरताओं को उन्हों कोश्टर फाड़ने के लिए तो इसमें तो हमारे मुखमंत्री दिली के मुखमंत्री जी अर्विंद केजरिवाल जी का बयान आ जा चुका है उन्हों नस्पष्ट तोर पर कहा है कि हम हिमाचल वाले इनमम एजेंडा उन्होंने कहा कि सारी पार्टी ओं की बात को सुनी जाए और छेत्रीय दोलों की अपनी अपनी समस्याएं होती है तो सारे बातों को एक साथ रख करके विपच्छी एक्टा पर बात हो सकती है सिर्फ कॉंग्रेस के अहंकार पर विपच्छी एक्टा समर्थन हम लोग नहीं करेंगे तो अजय माकन जी के ब्यान के बाद हम लोगों ने असपश्ट तोर पर बोला कि अगर आजय माकन जी इस बात को बोल रहे हैं तो अजय माकन जी पार्टी के एक बड़े निता है उनका ब्यान ऑंथेंटिक माना जाना चाहिए उस पर हम हो रही थी तो हम लोग ने यह ब्यक्त किया था कि देश के सबसे अभिस्वास दिये चेड़ा नितिश कुमार जी है इसलिए विपक्ष के एकता के बहाने कि हम लोगों का एजेंडा कहीं भारती जन्ता पार्टी और आरेसेस को ना पहुंचा दें इससे हम लोग सचे तरह प्रधान मंत्री जी चोर के खुद वो मानीटर है उनके गुजरात के जितने भी चोर है विजय मालया मेहुल चौकसी यह सब सारे जो लोग है अभी तक वो कहा है प्रधान मंत्री जी को जवाब देना चाहिए वो देखिए वह भ्रम फ्लाइन पहलाने की कोशिश करते हैं तो अरभिन्द के जियर्वाल के चेहरे से जो दिल्ली तो दिल्ली के मची कुणी चुना प्रधान मंत्री जी आप का रहे हैं से तारी टत प्छ होखने के बाद तो घवरा़ प्रधान मंत्री जी की ती है और प्उभाल है